जय हिंद साथियों, सैनिक समाचार इंडिया में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। साथियों, फाइनेंशियल ईयर खत्म हो चुका है और आप सभी को अब अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने की आवश्यकता है और उसके लिए आपको इंतजार है फॉर्म नंबर 16 का। करंट फाइनेंशियल ईयर में जिनका स्पर्श में माइग्रेशन हो चुका है, उन्होंने कुछ महीनों के लिए जो पेंशन है वो बैंक से विड्रॉ की है और बाकी बचे हुए समय के लिए उन्होंने स्पर्श में माइग्रेशन होने के बाद स्पर्श से उन्होंने पेंशन को ड्रॉ किया है। तो साथियों, जब तक बैंक से आपने पेंशन ली है तब तक का जो आपका फॉर्म नंबर 16 है वो बैंक आपको प्रोवाइड करेगा, लेकिन स्पर्श में माइग्रेशन होने के बाद आपको फॉर्म नंबर 16 स्पर्श से डाउनलोड करना पड़ेगा। मैं अब आपको स्पर्श से फॉर्म नंबर 16 को डाउनलोड करने का यहाँ पे तरीका बताता हूँ। सबसे पहले आप अपने स्पर्श में यूजर नेम और पासवर्ड के साथ लॉगिन कर लें। यहाँ पे साथियों मैं बता देना चाहता हूँ कि जिस डिफेंस पेंशनर्स के पास में स्पर्श का यूजर नेम और पासवर्ड है वही स्पर्श से फॉर्म नंबर 16 डाउनलोड कर पाएगा। इसके अलावा अभी तक स्पर्श ने ऐसी कोई गाइडलाइन जारी नहीं की है कि जिनको यूजर नेम और पासवर्ड नहीं मिला है लेकिन पेंशन स्पर्श से ले रहे हैं तो उनको फॉर्म नंबर 16 कहाँ से मिलेगा। सबसे पहले आपको लेफ्ट साइड में जो तीन लाइन नज़र आ रही है उसके ऊपर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद जब आप ऊपर स्क्रॉल करेंगे तो आपको वहाँ पे माई डॉक्यूमेंट लिखा हुआ नज़र आएगा। आपको माई डॉक्यूमेंट के ऊपर क्लिक करना है। मैं यहाँ पे जैसे माई डॉक्यूमेंट पे क्लिक करूँगा तो आप यहाँ पे देख पाएंगे pension slip, pensioner PPO, pensioner corrigendum PPO, pension entitlement, PDB declaration और सबसे लास्ट में फॉर्म 16। तो जब फॉर्म 16 आपके स्पर्श के प्रोफाइल में अपलोड हो जाएगा तब आप फॉर्म 16 के ऊपर जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से जो पीडीएफ फाइल है वो दिखाई देगी। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है, वो आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगी और उसके बाद आप इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर सकते हैं। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात कि जो आपकी पीडीएफ फाइल है वो क्रोम वेब ब्राउज़र में ओपन नहीं होगी, उसके लिए आपको फायरफॉक्स में लॉगिन करना होगा। तो अभी जैसे हम फॉर्म 16 पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कोई भी डॉक्यूमेंट है जो नज़र नहीं आ रहा है क्योंकि फॉर्म 16 अभी तक अपलोड हुआ नहीं है, लेकिन जल्द ही स्पर्श की टीम द्वारा फॉर्म 16 अपलोड किया जाएगा। जब भी फॉर्म 16 अपलोड होगा तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो साथियों, ये थी जानकारी। और जिनका टीडीएस पैन कार्ड के अपडेट ना होने की वजह से मार्च, अप्रैल और कई का फरवरी का भी कटा है। तो फरवरी और मार्च का जो आपका टीडीएस को रिफंड करवाने के लिए आपको अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने की आवश्यकता है, तभी आपका जो पाँच से लेकर दस हज़ार रुपये पर मंथ कटा है वो आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट द्वारा रिफंड किया जाएगा और उस समय आईटीआर में आपको अपना पैन कार्ड नंबर प्रोवाइड करना पड़ेगा। इसी के साथ साथियों, जिनका पैन कार्ड है स्पर्श के प्रोफाइल में अपडेट नहीं है, वो सैनिक समाचार इंडिया पर बताए गए सभी तरीकों से अपने पैन कार्ड को अपडेट करवा सकते हैं। ये थी आपके लिए जानकारी। इसी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट के लिए आप बने रहिए सैनिक समाचार इंडिया चैनल के साथ। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।
Nation. A promise of right pension at right time touching lives of more than 3 million ex-servicemen. Sparsh.